Sonakshi की शादी के 8 दिन बाद भैया लव ने तोड़ी खामोशी, चुप्पी तोड़ लव ने किया ऐलान, सुनाया sonakshi और उनके ससुराल वालों से रिश्ता नहीं रखने का फरमान। किया खुलासा, आखिर जीजा के परिवार से नाराजगी की क्या है वजह। इकलौती बहन के ससुर के गहरे राज को लेकर निशाना साधा। तो आखिरकार luv sinha ने अपनी चुप्पी तोड़ दी है और दो टूक शब्दों में यह साफ कर दिया है कि ना तो वो अपनी छोटी और इकलौती बहन sonakshi sinha के साथ रिश्ता रखेंगे और ना ही उनके ससुराल वालों से। इसके साथ ही luv sinha ने वो इशारा भी दे दिया है कि आखिर जीजा जहीर खान की फैमिली से उनकी नाराजगी की वजह क्या है। दो ट्वीट्स के जरिए luv sinha ने उस सस्पेंस पर से पर्दा हटा दिया है जिसके बारे में हर कोई जानना चाहता था। जैसा कि सब जानते हैं कि 23 जून को sonakshi sinha ने अपने long time boyfriend zaheer Iqbal के साथ शादी की थी, लेकिन अफसोस sonakshi और जहीर की शादी से ज्यादा इस रिश्ते को लेकर सिन्हा परिवार की नाराजगी ने लोगों की अटेंशन को ग्रैब किया। खासतौर से बहन की शादी से भाइयों का गायब रहना। इस शादी के तमाम फंक्शंस में sonakshi के दोनों भाई लव और कुश कहीं नजर नहीं आए थे, जिसके बाद से ही बार बार ये सवाल पूछा जा रहा था कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि लव और कुश ने अपनी इकलौती बहन की शादी का ही बॉयकॉट कर दिया। sonakshi की खुशियों में लव और कुश ने शामिल होना जरूरी नहीं समझा। तो अब लव ने दो ट्वीट्स के जरिए अपना जवाब दे दिया है जिसने हर किसी को चौंका दिया है। सबसे पहले 30 जून को लव ने एक न्यूज आर्टिकल में छपी कुछ लाइंस को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा है कि
उनके पारिवारिक बिजनेस के बारे में सावधानीपूर्वक तैयार की गई न्यूज स्टोरीज के साथ दूल्हे के पिता एक राजनेता से निकटता जैसे अस्पष्ट क्षेत्रों पर कोई भी ध्यान नहीं देता, जिनकी आईडी पूछताछ वॉशिंग मशीन में गायब हो गई थी। ना दूल्हे के पिता के दुबई में रहने की भनक थी।
लव के इस ट्वीट ने लोगों को कंफ्यूजन में डाल दिया था कि आखिर लव किस ओर इशारा कर रहे हैं। जिसके बाद लव ने 1 जुलाई की दोपहर को एक और ट्वीट किया और लिखा कि
कारण बहुत साफ है कि मैं इसमें क्यों शामिल नहीं हुआ और चाहे कुछ भी हो, मैं कुछ लोगों के साथ नहीं जुड़ूंगा। मुझे खुशी है कि मीडिया के एक सदस्य ने पीआर टीम द्वारा पेश की जा रही रचनात्मक कहानियों पर भरोसा करने के बजाय अपनी रिसर्च की।
लव के इस ट्वीट से साफ हो गया है कि जीजा जहीर के परिवार से उनकी नाराजगी की वजह sonakshi के ससुर इकबाल रतनसी के कुछ गहरे राज हैं, जिसका जिक्र उस रिपोर्ट में भी किया गया है। इकबाल रतनसी के बिजनेस और दुबई कनेक्शंस का जिक्र उस रिपोर्ट में किया गया है और लव ने उस रिपोर्ट को हाईलाइट कर बिना कुछ बोले दो टूक शब्दों में जता दिया है कि वो sonakshi और उनके ससुराल वालों से कोई संबंध नहीं रखेंगे। Report E24।